एक लड़की थी गुमला की, चोरी से चुपके से मुझे मैसेज किया करती थी, ना जाने किससे डरती थी। जब भी मैसेज करती पूछती, सर कभी भी गुमला से फॉर्म निकलेगा तो ज़रूर बताना। उसके मन में बहुत ही टेंशन थी। और दोस्तों मैं हमेशा यही कहता था, निकलेगा तो ज़रूर बताऊंगा। और दोस्तों आज वो दिन आ चुका है जब मैं उसे कह सकता हूं कि गुमला से एक फॉर्म निकला है दोस्तों, और उसके लिए नहीं सभी के लिए मैं ये बताने जा रहा हूं। जी हाँ दोस्तों, झारखंड शिक्षा परियोजना गुमला के द्वारा एक आवश्यक सूचना निकाली गई है। आप लोगों को मैंने कल ही बताया था TGT और PGT का फॉर्म निकलने वाला है। तो जी हाँ दोस्तों, ये संविदा आधारित बहाली निकल चुकी है। कितनी सीटें हैं सारा कुछ बताऊंगा, कितनी सीटें हैं और क्या-क्या इसके लिए रिक्वायरमेंट चाहिए, क्या-क्या आवश्यक योग्यता है, चाहे पूरा डिटेल बताऊंगा। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। ये मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है दोस्तों। देखिए ये आवश्यक सूचना आज ही निकली है और ये आदर्श विद्यालय योजना के अंतर्गत जिले के उत्कृष्ट विद्यालयों में स्कूल ऑफ एक्सेलेंस एंड प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों में संविदा आधारित शिक्षकों के चयन हेतु आवश्यक सूचना। स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड सरकार रांची के संकल्प संख्या 697 दिनांक 15/3/2000 के आलोक में जिले के उत्कृष्ट विद्यालयों एवं प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों में अल्पकालीन संविदा आधारित स्नातकोत्तर प्रशिक्षित एवं स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों के चयन हेतु अभ्यर्थियों के लिए निम्न निम्नांकित शर्तों के अधीन दिनांक 25/1/2023 के अपराह्न 5 बजे तक यानी 25 जनवरी तक एड्रेस है जिला कार्यक्रम पदाधिकारी समग्र शिक्षा अभियान गुमला एम्पोरियम बिल्डिंग सदर अस्पताल अस्पताल परिसर गुमला पिन कोड 835207 में आमंत्रित किए जाते हैं। यानी इसी एड्रेस पे आपको भेजना है। देखिए अब बताते हैं कैटेगरी वाइज कितने सीटें हैं। देखिए यहाँ हिंदी में देखिए दोस्तों टोटल 3 सीटें हैं, इंग्लिश में 2 सीटें हैं, उर्दू में 1 सीटें हैं, मैथमेटिक्स में 7 सीटें हैं, बायोलॉजी में 5 सीटें हैं, ज्योग्राफी में 3 सीटें हैं, हिस्ट्री में 8 सीटें हैं और संस्कृत में देख सकते हो 4 सीटें हैं, इको इकोनॉमिक्स में यहाँ पर देख सकते हो 1 सीटें हैं, कॉमर्स में 1 है, फिजिकल एजुकेशन में 2 है, नागपुरी में 2 है, मुंडारी में 2 है, कुल मिलाकर 41 है। और यहाँ पर देख सकते हो कैटेगरी वाइज यहाँ पर बांटा गया है, आप एक बार देख लो, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और आगे देखिए दोस्तों कैटेगरी वाइज वैकेंसी यहाँ पर इंग्लिश में 4 है, हिस्ट्री में 1 है, मैथमेटिक्स में 4 है, फिजिक्स में 5 है, बायोलॉजी में 5 है, केमिस्ट्री में 3 है, कॉमर्स में 4 है। और कुल मिला के आप देख सकते हो इसमें कुल मिला के यहाँ पर आपका 26 है और यहाँ कैटेगरी वाइज भी बांटा गया है। तो ये आपका हो गया सारी सीटें, ठीक है, आपका कैटेगरी वाइज बांटा गया है, आप देख लो, है ना। अब मैं आगे बढ़ता हूँ दोस्तों, तब तक आप वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी चैनल को कर लीजिए और अधिक से अधिक इस वीडियो को फॉरवर्ड करें, ठीक है। अर्हता, इसके लिए क्या योग्यता होना चाहिए, सिंपल सा मैंने पहले भी बताया था। PGT शिक्षक हेतु न्यूनतम 50% अंकों के साथ स्नातकोत्तर की डिग्री होना चाहिए, यानी 50% होना चाहिए संबंधित विषय में, परंतु अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए 45%, यानी अगर आप एस टी एस सी हैं तो 45% में भी काम चलेगा। आगे देखिए, साथ ही साथ मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण संस्थान से बीएड एवं राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद बीएड के समकक्ष घोषित डिग्री होना चाहिए, यानी बीएड या उसके समकक्ष कोई डिग्री होना चाहिए। TGT, TGT के लिए भी वही है दोस्तों। देखिए मान्यता प्राप्त संबंध मान्यता प्राप्त संस्थान से संबंधित विषय में चयन होना है, जिस जिस विषय के लिए आपको चयनित होना है उसमें 45% अंकों के साथ स्नातक की डिग्री होनी चाहिए, परंतु अनु, परंतु अनुसूचित जनजाति एवं अनुसूचित जाति के लोगों के लिए 40% लग, यानी इसमें आपका 45% स्नातक 45% अंकों के साथ चाहिए स्नातक की डिग्री ओबीसी और जनरल के लिए, लेकिन अगर आप एसटी एससी में आते हैं तो 40% मांगा गया है। इसके लिए भी आपका बीएड होना चाहिए, लेकिन इसमें बता दूं पीजी प्लस बीएड होना चाहिए, ठीक है, और इसमें सिर्फ बीएड होना चाहिए, बीएड प्लस ग्रेजुएशन, ठीक है, ये होना चाहिए। अब देखिए उम्र की सीमा मैंने इससे पहले भी बताया था, सुबह बता दिया था 21 से 55 वर्ष होगी, मैंने आपका बता दिया था किसका कितना है वो मैंने बताया था। उम्र का आकलन 31/12/2022 के आधार पर किया किया जाएगा, यानी 31/12/2022 में आपका 21 वर्ष कम से कम होना चाहिए और 55 वर्ष अधिक से अधिक होना चाहिए। कैटेगरी वाइज है, किसी का 40 है, किसी का 42 है, उसके लिए पिछला वीडियो देख लीजिएगा, मैंने आपको बताया था, वो पूरा जब NOTIFICATION आ जाएगा ना उसमें लिखा रहेगा, ठीक है। आरक्षण, आरक्षण के लिए देखिए जिला स्तरीय नियुक्ति हेतु आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा। आरक्षित पदों पर झारखंड के निवास करने वाले अभ्यर्थियों जिन्हें झारखंड सरकार से अधीन समक्ष प्राधिकार द्वारा प्राप्त निर्गत आरक्षण प्रमाण पत्र के आधार पर आरक्षण का दावा मान्य किया जाएगा। यानी आप अपना एसडीओ लेवल का आप सर्टिफिकेट दिखाते हो तो आपको माना जाएगा, ठीक है। और S T S D O का अगर पहले का है तो भी चलेगा, अगर अभी जो फ़िलहाल है, फ़िलहाल जो बनता है दोस्तों ये भी चलेगा, ठीक है। देखिए स्नातकोत्तर को जो टीचर बनेंगे PGT को आपका सत्ताईस हज़ार पाँच सौ मिलेगा, TGT जो है उन लोगों को छब्बीस हज़ार दो सौ पचास मिलेगा। पिछली वीडियो में ही मैंने आपको ये सब बताया था। यहाँ पर आप देखिए संविदा शिक्षक का कर्तव्य एवं दायित्व, आपका जो कर्तव्य होगा ये सब आप तो सभी जानते हैं क्या कर्तव्य है, अच्छा से पढ़ाना लिखाना है और क्या। संविदा के आधार पर चयनित शिक्षक शिक्षक स्कूली साक्षरता विभाग झारखंड सरकार के संकल्प संख्या सिक्स नाइन सेवन पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस के अंतर्गत निम्नांकित शर्तों के अधीन कार्य कार्य करेंगे। चयन शैक्षणिक सत्र समाप्ति या नियमित शिक्षक के योगदान करने तक जो भी पहले से अल्पकालीन संविदा के आधार पर की जाएगी। शैक्षणिक पत्र समाप्ति के पश्चात चयन समिति द्वारा अल्पकालीन संविदा के आधार पर चयनित एवं कार्य कर रहे शिक्षक के चयन समिति द्वारा यह कार्रवाई प्रत्येक शैक्षणिक सत्र के प्रारंभ होने के पूर्व कर ली जाएगी। देखिए संविदा के आधार पर शिक्षकों को नियमित चयन का कोई दावा या अधिकार नहीं होगा, न ही वे सरकारी शिक्षक का संवर्ग का हिस्सा होंगे। यानी आप आप दावा नहीं कर सकते हो कि आप मुझे परमानेंट कर दें, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक शैक्षणिक वर्ष में ग्यारह माह हेतु कार्य करने संबंधित एकरारनामा के आधार पर किया जाएगा। ये एकरारनामा चयनित उम्मीदवार एवं संबंधित विद्यालय के प्राचार्य के बीच निर्धारित शर्तों के अनुरूप किया जाएगा। ठीक है, सिंपल सा बात है। आवेदन करने की प्रक्रिया जो आप एक बार देख लीजिए, कब कब कहाँ से कहाँ आवेदन करना है। पच्चीस एक दो हज़ार तेईस के अपराह्न पाँच बजे तक केवल निबंधित डाक के माध्यम, सिर्फ डाक के माध्यम से आपको ये जो एड्रेस है, जिला जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी समग्र शिक्षा अभियान गुमला एम्पोरियम बिल्डिंग सदर अस्पताल परिसर Gumla, pin code number, pin code number आपको ये देना है। और देखिए इसका जो डिटेल है, इसका पूरा फॉर्म वॉर्म आपको gumla dot N I C dot in पे आपको एक दो दिन में आपको मिल जाएगा। ठीक है, देखिए चयन परीक्षा हेतु शुल्क एक सौ रुपया लगेगा, एक सौ रुपया आपका लगेगा, परंतु अनुसूचित जाति और जनजाति अभ्यर्थियों के के लिए पचास रुपये निर्धारित की जाती है। आवेदन शुल्क क्रॉस डिमांड ड्राफ्ट, ठीक है, cross demand draft banker cheque जिला शिक्षा पदाधिकारी गुमला के पदनाम पेबल एट गुमला में स्वीकार किए जाएंगे। देखिए आप जो बनाओगे डिमांड ड्राफ्ट या बैंकर्स चेक, चेक या ड्राफ्ट बनाओगे तो आपको पेबल एट गुमला लिखना होगा। ठीक है, पेबल एट गुमला मतलब आप जो बनाओगे उसमें ये लिखा हुआ होना चाहिए। ठीक है, पेबल एट गुमला, गुमला के कोई भी बैंक में ये पेबल होना चाहिए। पात्रता चयन परीक्षा में बैठने की अनुमति पूर्ण औपबंधिक होगी। परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र निर्गत होना यह प्रमाणित नहीं करता है कि अभ्यर्थी विज्ञप्ति द्वारा पद हेतु निर्धारित पात्रता पूरी करते हैं। चयन समिति द्वारा विज्ञापित पद आवेदन करने वाले अभ्यर्थी पात्रता संबंधी प्रमाण पत्रों की जांच कर ली जाएगी। निर्धारित जांच के कार्यक्रम के अनुपस्थित रहने, अनुपस्थित रहने अथवा आवेदन में भरे गए पात्रता संबंधी प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं करने अथवा को एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। सौ रुपया का आपका ये जो शुल्क भेजना है, डिमांड ड्राफ्ट आपको बना के भेजना है। ठीक है, और एग्ज़ाम होगा कि नहीं वो नहीं लिखा हुआ है दोस्तों, प्रवेश परीक्षा पत्र लिखा है सिर्फ। हो सकता है कि आपको बुलाया जाए और सीधे काउंसलिंग किया जाए या आपको इंटरव्यू लिया जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था एक बहुत ही बड़ी खबर जो कि आपके TGT और PGT स्टूडेंट के लिए आई है। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए अच्छी होगी। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जय हिंद, वंदे मातरम, johar jharkhand.